हलो फ्रेंड्स मैं हूँ परिक्षी जुबन पुतरा लाइफ मनेजमेंट कोच एन बुड़ेशल स्पीकर एंड मुझे ज़्यादा तर पारेंट्स कहते हैं कि सर हमारे बच्चे डिसिप्लीन में नहीं रहते हमारी बात नहीं सुनते नमबर टू हम हमारे बच्चों को रिस्पॉंसिबल बनाना चाहते हैं हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे हैपी बने एंड हम चाहते हैं हमारे बच्चे जीवन के अंदर सक्सेस्फिल बने तो यह दोनों चीजों को हम किस तरीके से मैनेज करें very first thing, बच्चे जो हमारी बात नहीं सुनते, वो situation को कैसे tackle करें and number two, बच्चों के अंदर ये R, H and S वाली तीनों के तीन क्वालिटी हम बच्चों के अंदर कैसे लाए and मैं आपको पूछना चाहता हूँ, क्या आप आपके बच्चे को responsible, happy and successful बनाना चाहते हैं तो मैं चाहूँगा जल्दी से comment के अंदर R, H, S टाइप करके मुझे बताए ताकि मुझे पता चले और ये वीडियो के अंदर मैं आपके साथ यही formula शेर करने वाला हूँ, कि कौन सी गलती होती है, वो गलती को avoid करके हम बच्चो को well disciplined बना सकते हैं और उसके साथ में कौन सी वेसी five tips है, जो follow करके बच्चो को responsible, बच्चो को happy and बच्चो को successful बना सकते हैं यही चीज के लिए हम आगे बड़े उससे पहले में आपको कहना चाहता हूँ, कि यदि आप आपके parenting से जुड़ा हुआ, आपके बच्चों से जुड़ा हुआ, कोई यदि प्रशन मुझे पूछना चाहते हैं, तो परिक्षित जुबनपुतरा Life Coach नम की मेरी mobile app को download कर सकते है, वहाँ पर parenting से जुड़े हुए मेरे 300 से ज़्यादा विडियो अवेलेबल है, नमबर टू, वहाँ पर parenting के लिए meditation है, नमबर थ्री, वहाँ पर आप मेरे counselor के साथ direct बात कर पाए, उसके लिए Ask Us नम का module है, वहाँ पर आप सीधा आपका प्रशन मुझ तक या मेरे counselor तक प है, वह हमारी Xerox copy है, जाने अन जाने में हमसे वैसे कोई गलती हो जाती है, जिसके करण शयाद हमारा बच्चा ही हमारी बात नहीं सुधा, तो as a parent हमें वह जानना जरूरी है, नमबर टू, उसके बाद में 5 important solutions है, जिसके बारे में भी मैं बताऊंगा, तो ये वीडियो को अनते तक देखना बेह दी जादा जरूरी है, so very first mistake जो जादा दर ममी पापा के दवारा होती है, and that is what, that is what, जल्दी से, suggestions with fear, तो मैं आपको बताऊं, suggestions with fear क्या होता है, as a mother, as a father, आप आपके बच्चों को suggest कर सकते है, बटा तेरे लिए ये सही है, तेरे लिए ये गलत है, ब with fear देते है, वो बहुत बड़ी गलती होती है, और काफी सारे ममी पापा तो हर छोटी-छोटी बात में डराते रहते हैं बच्चों को, example के तोर पे, खाना खाले, वरना, ब्रश कर ले, वरना, पढ ले, वरना, hostel में डाल दोंगे, खाले, वरना, पलीस पकड़ जाएगी, य दोस्तो जितनी भी बार आप आपके बच्चों को डराते हो, वो डायलोग तो याद होगा ना, उतना भी मत डराओ कि डर का डर ही कतम हो जाए, जब आप आपके बच्चों को डराते हैं, या kind of negative affirmation या suggestion देते हैं, माने न माने आपकी authority का बच्चा स्विकार करना छोड़ द देता है, बच्चा आपको respect देना छोड़ देता है, बच्चा आपकी बात ध्यान से सुनना छोड़ देता है, और उसके बाद में उसके discipline के लिए, उसके life के लिए, कोई भी जब आप अच्छे suggestion देते हो, बच्चा कभी follow नहीं करता, तो ये एक गलती क्या आप कर रहे हो, म ममी की जो सोच है, वो अपने बच्चे को लेकर कुछ अलग होती है, जो पापा की सोच है, अपने बच्चे को लेकर कुछ अलग होती है, and दोनों अपने बच्चे को अपनी जो इच्छा है, उसके accordingly परवरिश करते हैं, so पापा इस a kind of person की जो lenient है, उनको लगता है कि तो उसके साथ मुझे discipline से like kind of page आना होगा, उसको discipline में रखना होगा, सारी जो चीजे मांगे वो मैं दे दूंगी तो बच्चा बिगड जाएगा, इसलिए mama kind of force के साथ, mama discipline के साथ बहेव करती है और पापा linear तरीके से behave करते है, और ये दोनों के situation को देखते हुए, बच्चा है, वो kind of बिगड़ना शुरू हो जाता है, उसको ममी से कौन सा काम करवाना, पापा से कौन सा काम करवाना, वो उसको पता चल जाता है, घर के अंदर ही वो politics करना शुरू कर देता है, ज्यादे त तीसरा वक्ती सोचे कि इसको kind of AC वाले रूम, बंद रूम में रखेंगे, इंडोर प्लांट है, तो वो उसको उस तरीके से treat करे, What do you feel, कि तीन अलग-अलग माली या तीन अलग-अलग व्यक्ती, वो एक प्लांट को अलग-अलग treatment दे तो, क्या होगा, प्लांट अच्छे तरीके से grow करेगा, या प्लांट बिगड जाएगा, So definitely plant बिगड जाएगा, same way मैं कहना चाहता हूँ, आपका जो बच्चा है, वो एक छोटे से प्लांट की तरह है, वो बच्चा, जब आप मम्मी अलग-तरीके से उसे treat करेगी, और पापा उसको अलग-तरीके से treat करेगे, Definitely, जो बच्चा है, वो बगड़ने वाला है, and because of that, बच्चा ना पापा की सुनता है, ना मम्मी की सुनता है, and because of that, बच्चे के अंदर discipline नहीं रहती, then after, यदि हम third mistake की बात करे, तो वो होता है, always yes पापा, and always yes ममा, काफे सारे मम्मी पापा को ये लगता है, कि मुझे जो बच्चपन में नहीं मिला था, वो सारे के सारे facilities बच्चों को देनी चाहिए, आज यदि हमारे पास है, तो हम बच्चों को क्यों न दे दे, पर दोस्तों, माने न माने, जब आप सारी की सारी चीज़ वस्तू बच्चों को struggle की बिना दिला देते हैं, बच्चों को struggle की बिना जब भी कोई चीज़ दे देते हैं, वो चीज़ वस्तू की वैल्यू खतम हो जाती है, वो वस्तू की वैल्यू खतम हो जाती है, और माने न माने वो देने वाले मम्मी पापा की भी वैल्यू खतम हो जाती है, फिर बच्चे को लगता है सारी चीजे वो मेरा अधिकार है और उसके बाद में वो बहुत ज़ादा डिमानिंग हो जाता है और वो फिर डिसिप्लिन में नहीं रहता So very first thing जो मैं कहना चाहता हूँ यदि ये तीन में से कोई एक भी गलती आप करते हो तो very first thing मैं चाहूँगा कि वो comment करके बता है कौन से ये तीन में से गलती करते हूँ ये तीन गलती को अब हमें avoid करना है and now मैं 5 powerful strategies है जो आपके साथ share करना चाहता हूँ जो आज के बाद आपको अपनानी है So कौन से ये 5 चीजे है जो आप अपनाएंगे तो आपके बच्चे happy भी बनेंगे successful भी बनेंगे responsible भी बनेंगे वो बताओं उसे पहले मैं आपको एक good news देना चाहता हूँ मैं संडे को आने वाले संडे को मेरा एक live webinar है ये वीडियो में भी 10 मिंट का and comment box के अंदर भी मैंने रखे हुई है यदि वो दो घंटे के interactive session को parenting के session को यदि आप attend करना चाहते है child psychology को समझना चाहते है तो मैं आपको invite करता हूँ मेरे इस free webinar को attend करने के लिए So now 5 solution के बारे में हम बात करे तो पहला solution जो अब हमें ध्यान में रखना है and that is what आज के बाद हम बच्चों को fear वाला suggestion नहीं देंगे positive suggestion देंगे So दोस्तो suggestion with fear क्या होगा तो खाना खाले वरना police पकड़ जाएगी that is the suggestion with fear or kind of negative suggestion उसकी जगह पर बेटा तो खाना खाएगा तो तेरे अंदर तकात आएगी So kind of that is the positive suggestion बेटा तू पढ़ेगा तो उससे तेरा future bright होगा बेटा तू पढ़ेगा तो तेरा जो डॉक्टर बनने का सपना है वो जरूर से पूरा होगा बेटा तू अभी health पे ध्यान देगा तो in future तो ज़्यादा healthy होगा kind of आज के बाद मैं मेरे बच्चे को negative ये डराने वाले suggestion ना देते हुए inspiring and positive suggestion दोंगा तोस्तों मैं चाहता हूँ कि आप आपका commitment I will always give positive suggestion वो जल्दी से commitment आपका यहाँ पर comment box के लिए टाइप करे very first thing आपको जब भी आपके बच्चे के साथ interact करते हैं मैं आपको strongly recommend करूंगा पहले जो बोलना चाहते हैं वो मन में बोले मन में बोले और खुद सोचे कि ये negative suggestion है ये kind of fear वाला suggestion है कि positive inspiring suggestion है यदि negative लगे तो वहीं पर रुख जाए बोले नहीं यदि वो inspiring हो positive हो तो बच्चों के साथ deal करें दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ जब एक दिन, दो दिन, पांस दिन, साथ दिन आपको सोचना पड़ेगा पड़ साथ दिन, आट दिन के बाद जब आप वो चीज की practice करते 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 20 से 21 दिन चले जाएंगे उसके बाद में हमेशा आपके मूँ से positive चीज़े निकलेगी अच्छी चीज़े निकलेगी बच्चे के साथ guarantee के साथ कहता हूँ बच्चा आपकी xerox copy है यदि आपके मूँ से अच्छी और positive बाते निकलेगी तो बच्चा भी आपकी बातों को मानने के लिए positively हाँ कहेगा आपकी बातों को वो माननेगा happy होगा, responsible होगा and successful भी होगा उसके लिए very first formula and that is what? positive suggestion now second यदि हम बात करें बहुत ही ज़्यादा important है and that is the moral stories तो स्टो जो बच्चे होते हैं बच्चों का जो brain होता है वो kind of connections बनाता है stories के माधियम से कोई भी चीजवस्तु को यदि आप बच्चों को समझाना चाहते हैं तो मैं आपको strongly recommend करूंगा वो normal advice के form में आ देते हुए आप story के माधियम से कहें मैं जब छोट रहा था मुझे याद है जो मम्मी के दोरा मुझे काफी सारी कहानियां सुना ही चाहती थी and वो majority of the stories आज भी मुझे याद है and somehow मैं बताना चाहता हूँ कि मेरे जीवन के अंदर मेरे जो personal growth हुआ है उसके अंदर ये शरीर के बात नहीं मन के बात चल रही है हलाकि शरीर का growth भी हुआ है पर मैं कहना चाहता हूँ उसके अंदर मेरे मम्मी के दोरा जो moral stories कही जाती थी उसका सबसे बड़ा योगदान है एक बार Einstein को पूछा गया कि यदि हम बच्चों को genius बनाना चाहते हैं क्योंकि आप genius है तो बच्चों को genius बनाने की formula आप यदि हमें कुछ बटा पाए तो उनको पूछा गया कि genius बनाने की formula क्या हो सकती है Einstein कहता है बच्चों को कहानी सुनाए पत्रकार को उतना ज़्यादा समझ में नहीं आया उनने ने कहा कि अच्छा और ज़्यादा genius बनाना हो तो अंसर ने कहा और ज़्यादा कहानीय सुनाए येस दोस्तो बच्चों को genius बनने का बच्चों को कोई भी बात समझाने का डांट के धमका के मार के बच्चे गमी नहीं मानेंगे बट यदि आप कोई moral स्टोरी बच्चों को बताएंगे definitely बच्चा वो बात समझेगा so कौन से स्टोरी है जिसने आपके उपर प्रभाव छोड़ा हुआ है effect छोड़ा हुआ है और maybe शायद कौन से स्टोरी है जिससे बच्चा आपकी बात मानता है मैं चाहता हूँ वो comment box के अंदर आप type करके मुझे बताए और आपके जो भी comments होती है वो सारी की सारी comments में बढ़ता हूँ so कौन से स्टोरी है जिसने आपको inspire किया या maybe number two कौन से स्टोरी है जिससे बच्चों के ओपर positive impact आया वो आप share कर सकते है और in fact मैं कहूँ अकबर बिर्बल की कहानी हो सकती है तैनाली रामन की कहानी हो सकती है वैसी कौन से स्टोरी है जो आपको बहुत ही अच्छे लगती है मैं जब चोटा था पंच तंतरा एंड अकबर बिर्बल आपका काम बच्चे की सही परवरिश करना है ना की खुद का सही बनना मुझे काफी ममी पापा कहते है कि मैं अच्छी ममी कैसे बनू मैं अच्छा पापा कैसे बनू मैं कहना चाहता हूँ आपको अच्छे ममी पापा नहीं बनना आपको सच्चे ममी पापा बढ़ना है और सच्चे ममी पापा काउन होते है जो खुद पे नहीं टीम पे विश्वास रखते है पहले का समय अलग था जहां पर पापा ध्यान नहीं देते थे तो चलता था पर टुड़े इस अटाइम कि जहां पर ममी एंड पापा दोनों को टीम वर्क में काम करना पड़ेगा शायद कई बार ऐसा हो सकता है कि मुझे लगता है कि बच्चों को पढ़ने के लिए या उसको लिखने के लिए उसको डाटना धमकाना ज़रूरी नहीं है उसको इतना ज़्यादा फोर्स ना करे बट सम्हाँ यदि उस समय पे वाइफ यदि बच्चे को बोल रही है या उसको टोक रही है इन केस नहीं टोकना चाहिए नहीं दमकाना चाहिए बट इन केस यदि वो हो रही है उस समय पे आप चूप रहें उस समय पे आप बच्चों की फेवर की बात ना करे था थोड़ा सा रिलैक्स हो जाए काइंड ओफ उस तरीके से आप में भी शायद आपके हजबन भी गलत हो सकते हैं कई और कई बार वाइव भी गलत हो सकती हैं सो इन वे बच्चों के सामने तू तड़ाक से बात ना करें एक दूसरे को डिस्रेस्पेक्टफुली बात ना करें या एक दूसरी के पॉइंट अफ व्यू से डिसग्री ना करें अब जितने टीम में रहेंगे बच्चों की परवरिश उतनी अच्छी होगे सो मैं आपका कमिट्मेंट चाहता हूँ कि आप आज के बाद आपके जीवन साथी को आप सहकार देंगे क्योंकि आप ममी पापा बाद में है हस्बन वाइफ पहले है So, अच्छी वाइफ आप यदी बनेंगे, अच्छे हजबन यदी आप बनेंगे, तो अच्छे ममी बापा आटोमेटिकली बन जाएंगे So, ये टेक्निक के अंदर आपको फॉलो करना है या फोकस करना है on the team work And then after दोस्तों मैं आपके साथ शेर करना चाहता हूँ The most powerful thing as a parent, यदी आप आपके बच्ची के लिए कुछ कर सकते है And that is, बच्चों को रोज सुबह में या रोज सुलाते वक्त बच्चों को जादो की जप्पी दे बच्चे जब भी अकेला महसूस कर रहा हो, बच्चों को जादो की जप्पी दे बच्चे शायद आपकी बात ना मनें, कई बार ऐसा होता है कि बच्ची reluctant हो जाते हैं बच्चा गुसा करते हैं, मैं कहना चाहूँगा उस समय पे बच्चों के साथ गुसे से बात करें उस वे अच्छा बच्चे के पास जस अपनी घुटनों पे बैट जाए और बच्चे को जादू की जप्पी देदे समयल के साथ बच्चे के सामने यदि आप देखेंगे और प्यार भरी यदि जादू की जप्पी देदेंगे guarantee के साथ कहता हूँ, बच्चों का गुस्ता कम हो जाएगा बच्चा आपकी बात मानेगा बच्चा discipline में रहेगा बच्चा home work से लेके सारी चीज़े करेगा बढ़ाज कल के बच्चे प्यार से मानते हैं डांट फटकार से नहीं तो कितने आप में से यदि आपको feel है जादू की जप्पी का power यदि आप यदि feel करते हैं कि यस उसके अंदर जादा power है थपड मारने से भी जादा तो जल्दे से जादू की जप्पी जादू की जप्पी टाइप करके मुझे बताए यदि डान अफटो दूस्तो पांचवा एन अल्टिमेट पॉजिटिव परेंटिंग का यदि मैं point यदि आपके साथ share करू तो वो मैं कहना चाहता हूँ बच्चो के childhood को accept करें and number two वो childhood को enjoy करें मुझे काफी सारे मम्मी पापा कहते है कि हम बच्चो को अच्छे तरीके से बड़ा कैसे करें मैं कहना चाहता हूँ वो छोटे सी ननी सी जान को आप बड़ा कर पाए आप responsible कर पाए उसके लिए उपर वाले ने वो बच्चे को आपके घर पे नहीं भेजा पर आपका जीवन जीते जीते family की and business की जो भी responsibility है financial responsibility वो निभाते निभाते आप बच्चा बनना भूल गए है आपको आपका बच्चपन याद करानी के लिए इश्वर ने, अल्ला ने, गौड ने, जीसस ने वो बच्चे को आपके घर पे भेजा है सो मैं कहना चाहता हूँ बच्चा बड़ा हो जाएगा उससे पहले बच्चे को बच्चा होने दो आप दुखी आत्मा की तरह हमेशा उसको सुधारने में लगो उससे अच्छा उसके साथ relationship को सुधारने पे ध्यान दो आप बच्चों के बच्चपन को accept करे वो बच्चे है उनको बच्चे रहने दो उसके साथ बच्चपन की कौन सी गेम खेलेंगे कौन सी activity करेंगे जो बच्चे को पसंद है मैं कहना चाहता हूँ बच्चे को में भी सुडो को पसंद है में भी अंताकशेरी पसंद है में भी पकडम पकड़ी में भी चुपम चुपे पसंद है जो भी पसंद है मैं चाहता हूँ कि रोज 20 मिनिट 30 मिनिट आप बच्चों के साथ बच्चे बन कर खिलना शुरू करें गेरिंटी के साथ कहता हूँ आने वाले 20 से 30 दिनों के अंदर आपके और बच्चों के रिलेशन्शिप्स जादा इंप्रूव हो जाएंगे और गेरिंटी के साथ कहता हूँ उसके बाद में बच्चा डिस्सिप्लीन में भी रहेगा बच्चा आपकी बार सारी बात सुनेगा भी आपका और उसका इमोशनल कनेक्शन भी स्ट्रॉंग होगा और आपके पैरिंटींग के प्राब्लम्स भी दूर होंगे तो ये पांचों की पांच चीज में से कौन से चीज है जो आप फॉलो करेंगे मैं चाहता हूँ कि जल्दी से अब कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके बताए ये पांच चीज करने से पहले वो तीन गलतिया यदी करते थे तो वो छोड़ना है और ये पांच चीज अपना नहीं है और येस दोस्तों फिर से आपको याद कराना चाहता हूँ कि यदी आप पैरिंटींग के टॉप सिक्रेट्स यदी जानना चाहते हैं दो घंटे के लाइव वेबिनार के माधियम से तो आने वाले संडे को ही वो वेबिनार हो रहा है उसकी लिंक रेजिस्टेशन की मैंने डिस्क्रिप्शन में और कॉमेंट बाक्स में रखे हुई है मुझे लाइव मिलने के लिए परेंटिंग के लाइव सिक्रेट्स जानने के लिए जल्दी से आपका वेबिनार के लिए रजिस्टेशन करवाए और यदि आप ऐसे परेंटिंग के धेर सारे वीडियो को यदि देखना चाहते हैं एवरी वीक में परेंटिंग के ऊपर एक नए वीडियो रखता हूँ वो यदि सारे के सारे वीडियो यदि आप चाहते हैं कि आपको मिले उसकी जहनकारी तो जल्दी से ये चैनल को सब्सक्राइब करे बिल का बटन प्रेस करे ताकि एवरी वीक ऐसे नए पावरफुल वीडियो अपको मिलते रहे सो आप सक्सेस्फुल परेंट बने आप हैपी परेंट बने वसे धेर सारी शुब कामना है मिलेंगे, मिलते रहेंगे, खेलते रहेंगे बाबाई, ठेक केर झाल